अब आप सभी का फिर से स्वागते कॉंपेटिशन कम्यूनिटी में मैं हूं अभिशेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं करण्ट अफेस्ट आज हमारे लिए राश्ट्री और अंतर राश्ट्री करण्ट अफेस्ट वे सभी समसमाई की जो हमारे जून के आकरी हफ्ती में हमारे हम अन्पूंट रही है आज हम उनिन सभी को डील करेंगे कल हम इन पर बेस करके आप लोगों के लिए करके हाएं है क्या सबसे पहले हमारा जो फौरमٹ हमसको समझ लेते हैं हमारा जो फॉर्मेट हमेशा सो रहा है इस हफ़ते होने वाली घटना King XY जैसे कि International Solar Alliance के बारे में हम थोड़ा सा देखेंगे थोड़ा सा हम देखेंगे टेली कम्यूनिकेशन एक 2023 के बारे में फिर हम देखेंगे ऐसे लोग जो चर्चित रहे हैं या फिर पीपल इन न्यूस रहे हैं जो की विक्रम मिस्त्री है आपकी श्रीजा अकूला है इसके या फिर पुरसकार जो हमारे एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और हमारे राश्ट्री एवं अंतर राश्ट्री इस तर पर क्या रहे हैं जर्चा का विशय रहे हैं जून के आखरी हफते में है ना तो यह है आपके पास में आर्टिफीशल इंटेलिजेंस प्रिपेर इंडेक्स रिलाइंस इंडस्ट्री इसके बाद में इंटरनाशनल ओलंपिक्स देज फिर हम चलेंगे हमारे स्पोर्ट्स के सेक्शन में और हम देखेंगे किसके बारे में महीला टेस्ट क्रिकेट जो हो रहा है फिलहाल उसके बारे में फिर हम देखेंगे आर्चरी वर्ड अब यह क्यों important है क्योंकि पैराग्वे नामक एक देश है जो क्या बन गया है अंतर्राश्ट्रिय सोलर अलायन्स थी देश बन गया है अंतर राश्ट्रिय सोलर अलायंस या फिर अंतर राश्ट्रिय सौर गड़ बंधन को 30 नवंबर 2015 में गठन किया गया था कहां से पैरिस से इसकी शुरुवात हुई थी लेकिन इसका हेड़ कौर्टर बना दिया गया है किसको गुरु ग्राम जो कि भारत में ह है तो इतने इंफॉर्मेशन हमको यहां पर देखने को क्या है मिल रहे हैं क्यों इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंटरनेशनल सोरल अरायन्स का सौवा सदस्य देश बन गया है कौन पैरा गुए ठीक है आगे चलते हैं जो हमारे लिए अगला महत्वपूर्ण है वो है आपका टेली कम्यूनिकेशन एक्ट 2023 दूर संचार अधिनियम या फिर टेलीकॉम अधिनियम दो हजार तेईस 26 जून 2024 से कुछ धाराओं के सक्रिय होने के साथ प्रभावी हो गया है यानि कि इसे क्या कर दिया गया है देश में लागू कर दिया गया है किस दिन से 26 जून 2024 से लेकिन ये पूर्णतह लागू नहीं हुआ है अपनी कुछ धाराओं के साथ में वर्तमान में इसे क्या किया और संचार नेटवर्क के विकास, विस्तार और संचालन से संबंदिक कानून को संशोधित और समेकित करने के लिए वह वसानों से झुड़े या उसके अनुसंगिक मामले के लिए अधिनियम इसे बनाया गया है अब यह क्या कर रहा है यह भारत ही यह यह भारतिय टेलीग्राफी अधिनियम hidden 1983 को क्या कर रहा है यह repeal कर रहा है वापस ले रहा है और उसके बदले में यह क्या हो जाएगा आपका credible communications Act 2023 लागू हो जाएगा बहुत इंहांटी इसके बारे में क्या सत्य है इसे लागू किया गया है कब से इसे लागू किया गया है तो इसे लागू किया गया है कब से लागू किया गया है 26 जून 2024 से इसे लागू कर दिया गया है कब से 26 जून 2024 से इसे लागू कर दिया गया है इसके बाद में कुछ धाराओं के साथ में ये लागू हो गया है और ये किसे वापस ले रहा है तो भारतिय टेलिग्राफ अधिनियम 1985 और भारतिय वायरलेस टेलिग्राफी अधिनियम 1993 को ये निरस्त कर रहा है लेकिन जो आपका भारतिय टेलिग्राफी अधिनियम है 1985 उसके भाग 3 को ये छोड़ करके भाग 3 को छोड़ करके बाकी सभी को क इसका part 3 अभी भी क्या रहेगा लागू रहेगा देश में लेकिन बाकी सारे parts को क्या कर दिया जाएगा निरस्त कर दिया जाएगा या फिर repeal माना जाएगा और ये जो आपका भाग 3 है जो विद्दुत अधिनियम 2003 की धारा 164 के अंतरगत transmission line बिछाने से संबंदित है केवल ये वाला जो पूरा का पूरा आपका भाग है ये क्या रहेगा आपका यथावत जारी रहेगा याने की part 3 of Indian Telegraphy Act 1985 relating to laying down of transmission lines under section 164 of electricity act 2003 ठीक है ये बस क्या रहेगा आपका जारी रहेगा आगे चलते हैं अब देखते हैं कोई ऐसे व्यक्ति हैं या व्यक्तित परस्नालिटी जो हमारे खबरों में continuously बनी रही है उनके बारे में देख लेते हैं सबसे पहले हैं आपके कौन विक्रम मिस्त्री व भारत सरकार के नय विदेश सचिव के रूप में इन्हें क्या किया गया है नियूक्त किया गया है वरतमान में ये डिप्टी एनसे नेशनल सीक्योरिटी एडवाईजर है डिप्टी एनसे हैं कौन विक्रम मिस्त्री जिन्हें क्या किया गया है आपका Foreign Security Government of India के रूप में न मतला भी यह हो जाएगा आपका कॉन सा इंडियन टेनिस प्लेयर है यह और यह जूल कूछ डर कुत है माफ कीजएगा यहां पर कुछ त्रूटी है टाइटल और सिंगल कि debated स का是 गयं डर सिंगल टेपल टेनिस का जो तूनमेंट हुआ था उसमें Contender Singles की एक क्या होती है category event होती है इस event में participate किया किसने श्रीजा अकूला ने और इन्होंने क्या हासिल कर लिया है इन्होंने स्वन पदक हासिल कर लिया है और ऐसा करने वाली ये पूरे भारत की एक मात्र table tennis player बन गई है पूरे महिला और पुरुष सभी वर्गों में ये जो आ जो की कहां पर है Nigeria में यहां इसका क्या कराया गया अगलन हम देखते हैं किसे स्थान है जो चर्चित रहे हैं इस हफते हमारे लिए यानरे की जून के आखरी हफते में तो बिलकुल हमारे पास Ihnen dawn में सबसे पहला craft city, world craft city by world craft council, तो world craft council के द्वारा क्या गोशित किया गया है, इसे world craft city बना दिया गया है, और ये world craft city बनने वाला भारत का चौथा शहर बन गया है, इसके पहले मैसूर, मलपुरम, जैपुर को भी क्या दिया जा चुका है, ये आपका जो विश्व शिल्प परिशद है इसके द्वारा विश्व शिल्प शहर बनाया जा चुका है तो आप लोगों से यहां से statement वाले question बनेंगे कि श्री नगर को विश्व शिल्प शहर के रूप में घोशित किया गया है यहां भारत का कौन से क्रम का शहर है जिसे इस रूप में घोशित किया गया है किसके द्वारा किया गया है कब किया गया है यह सब चीजें आप लोगों के लिए क्या हो जाती है आगे चलते हैं कोजी गोड़ अब कोजी गोड़ हमारे ले क्यों important है क्योंकि ये भारत का पहला UNESCO साहित शहर गोशित किया गया है याने कि कोजी गोड़ has been declared as India's first UNESCO City for Literature UNESCO City for Literature और ये पूरे भारत का पहला शहर है जिसे क्या गोशित किया गया है साहित शहर गोशित किया गया है UNESCO द्वारा कोजी गोड़ या मानिता पाने वाला दक्षिण एशियाई दूसरा शहर बन गया है पूरे अगर हम South Asia की बात करें तो ये second शहर है या फिर second city है जिसे य गोशित किया गया है क्या City of Literature by UNESCO इट इस बर्थ प्लेस ऑफ मल्यालम लैंवेज वेरी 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 इंपॉर्टेंट दुनिया की प्राचीनतम भाशाओं में से एक मल्यालम भाशा जो द्रविश हैली की भाशा है उसकी जनिनी माना गया है किस स्थान को कोजी गोड़ को ह है क्या UNESCO का City of Literature आगे चलते हैं क्या हमारे पास में कोई महत्वपूर्ण दिवस या रिपोर्ट या फिर पूरसकार हैं तो बिलकुल हमारे पास में कुछ रिपोर्ट हैं जिनको हमें देखना है कुछ हमारे पास महत्वपूर्ण ऐसे दिवस हैं जिने हम हर वर्ष क्या कर एक्जाम हो यह आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है आइटीफीशल इंटेलिजेंस प्रिपेरडनेस इंडेक्स आइटीफीशल इंटेलिजेंस की तैयारी सूचकांक जारी की गई है अंतरराश्ट्री मुद्रकोश याने की इंटरनाशनल मॉनिटरी फ स्थान प्राप्त किया है 72nd rank में है और जबकि जो टॉप फूर कंट्रीज है वो हैं आपके सिंगापोर डैन्मार्क अमेरिका निदर्लैंड्स और अस्टोनिया भारत को कौन सा रैंक मिला है तो भारत को बहततर्वा रैंक मिला है क्या नमाप रहा है यह कि हम कितने तयार है हमारी जो पारंपरिक टेक्नोलोजी है उससे हम शिफ्ट करेंगे जो आर्टिफीशल इंटेलिजेंस है उसके लिए हम कितने तयार है यह इंडेक्स माप रहा है सूच कांख ने देशों को तीन प्रमुक्ष रेडियों में वर्गी कृत किया है पहला है उन्नत अर्थ स्थाए और तीसरा है कम आये वाली अर्थ व्यवस्थाए एक एक पॉइंट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है जो इंडेक्स है इस कैटेग्राइज कंट्रीज इंटो थ्री मेजर क्लासे एडवांस एकोनॉमीज एमर्जिंग एकॉनमीज और लो इकॉनमीज लो स्कोर्स देता है और इन स्कोर के अधार पर उन देशों को यह क्या देगा रैंक्स जारी करता है है जो सिंगापूर है जो विश्व का सबसे ज्यादा AI क्या है आपका तैयार देश है उसने कितने अंक प्राप्त किये है 0.80 अंक इसने प्राप्त किये है जबकि जो भारत है भारत ने इसमें कितने अंक प्राप्त किये है तो 0.49 अंक इसने क्या किया है प्राप्त किया है भारत ने सूचकांक मैक्रो स्ट्रक्चरल संकेतों के एक सम्रिद्ध सेट पर आधारित है जो देश के डिजिटल बुनियादी धाचे, मानौफ पुंजी, श्रम बजार नीतियों और नवाचार और आर्थिक एकी करण के साथ-साथ विनिमय और नैतिकता को कवर करता है मतलब यह क्या है चार मेजर कैटिगरीज में यह क्या कर रहा है देशों का मापन कर रहा है सबसे पहला है आपका क्या डिजिटल बुनियादी धाचा याने की डिजिटल इंफरस्ट्रक्चर दूसरा है आपका हुमन कैपिटल एंड लेबर मार्केट पॉलिसीज याने की पुंजी और शवम बजार की नीतियों पर इसको क्या करता है मापता है तीसरा है इनोबेशन एंड इकॉनमिक इंटिग्रेशन एनियान की नवाचार और आर्थिक एकी करण सुर्ण बंड और चारouse कारे यहाफका सबसे पहला है आपके पास में डिजिटल मार्केट, डिजिटल इंफरस्ट्रक्चर, दूसरा है आपका इकोनमिक इंटिग्रेशन और चौथा है आपका क्या रेगुलेशन एंड एथिक्स तो यह बहुत ज्यादा महत्पूर्ण हो जाता है पहला है आपका डिजिटल बुनियादी धांचा दूसरा है आपका क्या मानव पुंजी और श्रम बजार नीतियां तीसरा है आपका नवा में जो दूसरा हमारे लिए महत्पूर्ण है वह है रिलाइंस इंडस्ट्री जो है इस बिकम दो फर्स्ट कंपनी आफ कंट्री तो है मार्केट वैल्यू मोर्दें 21 लाक करोड मतलब 21 लाक करोड से ज्यादा बाजार मूल्य वाल्या पहला कंपनी बन गया है देश का कौन सा रिलाइंस इंडस्ट्री बस इसमें बहुत ज्यादा फैक्ट नहीं है जाने के लिए इतनी ही बात है तीसरा जो हमारे पास में है यह इंटरनेशनल ओलंपिक्स दे हर वर्ष 23 जून को हम मनाते हैं क्या इंटरनेशनल ओलंपिक्स दिवस या फिर अंतर्राष्ट्रिय समीति की स्थापना के उपलक्ष में प्रती वर्ष हम 23 जून को क्या मनाते हैं अंतर राश्ट्रिय ओलंपिक दिवस मनाते हैं कि अगे चलते हैं अगला जो हमारा है वह है सपोस nimmt सब से पहला है क्या महिला टेस्टव क्रिकेट जो हमारेAK चिंण सेती हो रहा है जो मुख्यता आपका है इंडिया और साउत अफरीका के बीच में क्या है टेस्ट मैच के रूप में आप लोगों को देखने मिल रहा है यहाँ पर भारतिय तीम ने भारतिय महिला टीम ने बहुत सारे रिकॉर्ड बनाये हैं वो हम देख लेते हैं सबसे पहला जो है टेस्ट क्रिकेट के पहले दिन सबसे ज्यादा रन चाहे वो महिला स्टेडी हो चाहे पूर स्टेडी हो सभी को मिला करके सबसे ज्यादा रन बनाने का क्या किया है इन्होंने हमारी भारतिय महिला टीम ने रिकॉर्ड बना दिया है मतलब टेस्ट मैच के पहले दिन सरवादिक रन बनाने का इन्होंने रिकॉर्ड बनाया है 552 रन्स इन्होंने ओवराल बनाया है और इन्होंने पाकिस्तान की टीम का क्या कर दिया है रिकॉड तोड़ दिया है पहले यह 505 रन बनाकर पाकिस्तान की पुरुष टीम क्या थी सरवाधिक रन बनाने वाली पहले दिन टेस्ट मैच के टीम थी लेकिन उसे पिछवाड करके भारती महिला टीम ने क्या बना दिया है नया रिकॉर्ड बना दिया है दूसरा बनाया गया है महिला क्रिकेट में एक दिन में यह सबसे ज्यादा स्कोर बनाया गया है मतलब पूरी विश्व में महिला की जो टेस्ट क्रिकेट होती है महिलाओं की उसमें एक दिन का सरवाधिक स्कोर भी है ये तो ये भी दूसरा रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है तीसरा रिकॉर्ड महिला क्रिकेट में अब तक की सबसे बड़ी उपनिंग साजेदारी 292 रनों की है शेफाली वर्मा और स्मृती मन्नाना के बीच याने की पहली दिन की क्रिकेट में स्मृती मन्नाना और शेफाली वर्मा के बीच में आज तक के दुनिया में सबसे ज्यादा क्या बनाई गई है साजेदारी बनाई गई है जो की opening साजेदारी है महीला cricket में आज तक की सबसे बड़ी opening साजेदारी है तो ये सभी क्या हो रहे है रिकॉर्ड्स दोड रही है कौन? Indian Women's Cricket Team अगला हमारे पास में जो टॉपिक है वो है आर्चरी का World Cup Stage 3 हम लोगों को पता है तीर अंदाजी जो विश्वकप है इस बार चार चरणों में हो रहा है पहला चरण दूसरा चरण complete हो चुका है और वरतमान में तीसरा चरण भी complete हो गया है और इन पूरे की पूरे तीनों चरणों में जो भारत की Women Compound Team है महीला Compound Team जो रही है इसने तीनों ही तीनों इवेंट में क्या किया है गोल्ड मेडल हासिल कर लिया है तो टीम हैस वान गोल्ड मेडल एट आल दे थ्री स्टेजेस अफ वर्ल्ड कप 24 और इस टीम की जो Compound Team के हिस्सा है वो है सुरेखा विनम्मा परनीत कौर और तीसरी अदिती स्वामी वेरी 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 इंपोर्टेंट ये तीन सक्षियत ऐसे है जिनके उपर आप लोगों को अगले दो सालों तक कंटिनियसली क्वेस्टन्स पूछे ही जाएंगे क्योंकि ये भारत का आचरी के वर्ल्ड कप में सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है आज तक का महिला कंपाउंट टीम ने कंटिनियसली स्टेज वन स्टेज टू और स्टेज त्री में क्या किया है गोल्ड मेडल जीत लिया है अपने आप में एक रिकॉर्ड बना लिया है स्टेज त्री में प्रियांशू ने भी क्या किया है सिल्वर मेडल जीता है मेंस आच्री के इवेंट में आगे चलते हैं विविद तो यहां पर हमारा खतम होता है जून महिने के अंतिम हफ्ते में हुए वे सभी समसमाई की जो हमारे राष्ट्री और अंतरराष्ट्री लेवल के लिए क्या रहे है जरूरी रहे है उन सभी को हमने डील किया है कल हम इन पर बेस करके आप लोगों के लिए MCQs लेकर के आएंगे तब तक हमारे चैनल पे बने रहेंगे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन जरूर प्रेस करेंगे ताकि हमारे वीडियोज आपसे मिस ना हो जाए तैंक यू अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविशे को साकार करना तो जुड़िए कॉम्पिटिशन कम्यूनिटी के साथ आज ही हमारे वेब साइट के कैरियर पेच पर विजिट करें अत्वा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिये गए लिंक पर क्लिक करें हमेशा आपके साथ टीम कोको